मॉर्निंग प्यारे बच्चों। नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चे, आज के अंक में अंक की मात्रा का ज्ञान मज़बूत करेंगे। जी हाँ इससे पहले भी मैंने आपको अंग की मात्रा के विषय में बताया था। आप उसका उच्चारण कैसे करेंगे और उससे बनने वाले शब्दों को किस प्रकार से पढ़ा जाता है, ये सब बताया था। आज फिर से अंक की मात्रा को लेकर के आए हैं। तो एक गतिविधि के माध्यम से इस ज्ञान को समझते हैं। चित्र देखकर सही शब्द पर गोला डालना है। ये कुछ चित्र बने हैं और उनके साथ तीन शब्द लिखे हुए हैं। ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। इसी प्रकार से दूसरे चित्र भी बने हुए हैं और ये तीन शब्द इस तरह से लिखे हुए हैं। आपको इन तीन शब्दों में उचित शब्द पर गोला डालना है। कैसे? आइए देखते हैं। सबसे पहला चित्र देखते हैं। ये चित्र है एक अंडे का चित्र, यानी अंडा। अब अंडा कैसे लिखा जाता है? इन तीनों में से देखेंगे। ये लिखा है अंडा, ये है आंडा, ये है अडान। यानी कि जो सही शब्द है वो है पहला, ये है अंडा। इसी प्रकार से दूसरे चित्र पर आते हैं। दूसरा चित्र है एक पतंग का चित्र। पतंग जो बच्चे आसमान में उड़ाते हैं। सर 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 उड़ी पतंग। जी हाँ, यह है वही वाली पतंग। तो पतंग कैसे लिखा जाता है? प, त, ग और इस तरीके से बिंदी यहाँ लगेगी। तो पतंग में ये दूसरे नंबर पर जो आपको दिख रहा है यही सही है। तो इस पे इस तरह से गोला डाल देंगे। आगे बढ़ते हुए फिर है एक बंदर का चित्र, उछलता कूदता बंदर। फिर है घंटी, फिर है नारंगी। आगे चलते हैं, आगे बढ़ेंगे तो है एक शंख का चित्र। फिर है कंघा, हाँ वही कंघा जिससे हम अपने बालों को संवारते हैं। फिर है रात में आने वाला चंदा मामा।
तो इन तीन तीन शब्दों में से किसी एक उचित शब्द पर आपको गोला डालना है और अपने इस ज्ञान को मजबूत करना है। बच्चों, यदि आपको कोई समस्या या कोई दिक्कत आए तो आप इसके पहले वाला वीडियो भी देख सकते हैं, जिसमें आपको समझ में आएगा कि अंक की मात्रा का उच्चारण कैसे करते हैं। तो बच्चों, मिलते हैं एक नई मात्रा, एक नई गतिविधि के साथ। तब तक नमस्कार।